नमस्कार साथियों, मैं Rajnish Kumar आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने favourite YouTube channel quick IQ study पर। आज है 18 फरवरी और 18 फरवरी के जितने भी Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसमें आपके आने वाले एग्जाम्स में ये सब क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि Delhi Police की स्थापना दिवस किस दिन मनाया जाता है। ऑप्शन है 15 फरवरी को, 12 फरवरी को, 8 फरवरी को या फिर 10 फरवरी को। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, यानी कि 8 फरवरी को। देखिएगा 8 फरवरी को हर एक वर्ष Delhi Police स्थापना दिवस मनाया जाता है। इसमें देखिए है क्या कि वर्ष 2021 में इसका 74वां स्थापना दिवस मनाया गया है। अमित शाह Delhi Police के प्रभारी हैं, यानी कि 2015 में Delhi Police की स्वीकृति शक्ति चौरासी हज़ार पाँच सौ छत्तीस थी, जो इसे विश्व के सबसे बड़े महानगरीय पुलिस बलों में से एक बिनाती कहलाती थी। यानी कि Delhi Police की स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में जो अमित शाह हैं सो Delhi Police के मेन प्रभारी हैं और इनके ही इनके ही उद्घाटन से 8 फरवरी को हर एक वर्ष Delhi Police स्थापना दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि गणतंत्र दिवस परेड 2021 का सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग कॉन्टिजेंट पुरस्कार किससे प्रस्तुत किया गया है? ऑप्शन है अमित शाह, प्रकाश जावड़ेकर, पीयूष गोयल या फिर राजनाथ सिंह। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा, यानी कि राजनाथ सिंह। देखिएगा ये है राजनाथ सिंह और इन्होंने ही गणतंत्र दिवस परेड 2021 का सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग कॉन्टिजेंट पुरस्कार प्रस्तुत किया है, जो कि 15 फरवरी 2021 को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने गणतंत्र दिवस परेड 2021 का सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग काउंट कॉन्टिजेंट पुरस्कार प्रदान किया है। तीन सेवाओं के बीच सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग कॉन्टिजेंट जॉर्ज रेजिमेंटल सेंटर को प्रस्तुत किया गया है। सीएपीएफ और अन्य सहायक बलों के बीच सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग कॉन्टिजेंटल Delhi Police ने जीता। अगला क्वेश्चन है कि ई छावनी पोर्टल किसने लॉन्च किया है? ऑप्शन है नितिन गडकरी, पीयूष गोयल, राजनाथ सिंह या फिर प्रकाश जावड़ेकर। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, यानी कि राजनाथ सिंह। देखिएगा राजनाथ सिंह जो हैं सो हाल ही में ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया गया है। इनमें देखा है कि जो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह है सो 16 फरवरी 2021 को ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया है। इस पोर्टल के माध्यम से छावनी जो क्षेत्रों के निवासी नागरिक घर बैठे ही अपनी समस्याओं के बारे में अपने शिकायत दर्ज कर सकते हैं और साथ ही उनका समाधान भी कर सकते हैं। यह एक बहु किराएदारी केंद्रीय मंच के माध्यम से 62वीं छावनी बोर्डों में 20 लाख से अधिक नागरिकों को ऑनलाइन नागरिक सेवाएं प्रदान करने का लक्ष्य रखा गया है।
तो अगला क्वेश्चन है आज के Current Affairs का कि भारत एक्स्ट्रा मार्क टू मिसाइल का परीक्षण शुरू करेगा, जो कितने किलोमीटर की दूरी से दुश्मन के जो विमान है उसको गिराने के लिए, उसको मारने के लिए सक्षम होगी। ऑप्शन है 120, 140, 160 या फिर 180। इसका देखिए आंसर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी कि 160 किलोमीटर। देखिएगा जो Bharat extra mark two missile launch कर रहा है, परीक्षण उसका जो शुरू करेगा, ये 160 किलोमीटर दूरी को से दुश्मनों के जो विमान है उसको गिराने में सक्षम है। इसमें देखिएगा कि जो एक्स्ट्रा मार्क के लिए जो परीक्षण 2021 में जो किया जा रहा है, जो दूरी यानी कि दूसरी छमाही में शुरू होगा। एक्स्ट्रा एक beyond visual air to air जो रेंज मिसाइल मारता है, इसमें मार्क 4.5 पर ध्वनि की गति से चार गुनी अधिक गति से उड़ता है और ये जो मिसाइल है बहुत ही हैवी मिसाइल इस बार भारत ने लॉन्च करने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है आज के Current Affairs का कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अभ्युदय योजना का उद्घाटन किया। ऑप्शन है मध्य प्रदेश, बिहार या फिर उत्तर प्रदेश या फिर गुजरात। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड उत्तर प्रदेश। देखिएगा कि उत्तर प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री ने ही अभ्युदय योजना का उद्घाटन किया गया। इसमें है कि 15 फरवरी 2021 को जो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अभ्युदय योजना का उद्घाटन किया है। इसमें इसके कार्यक्रम में IAS, IPS, PCS, NDC, CDS, NEET और जेई जैसे प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मुफ्त कोचिंग सेंटर प्रदान करेगा और छात्रों को ऑनलाइन अध्ययन सामग्री के लिए साथ ही ऑफलाइन कक्षाएं भी प्रदान की जाएंगी। एक चीज़ और इसमें देख लीजिएगा कि अभी जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं सो योगी आदित्यनाथ हैं और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। साथ ही एक चीज़ और जानिएगा कि उत्तर प्रदेश में जिलों की संख्या है पचहत्तर। अगला क्वेश्चन है कि विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ जिसे कहते हैं कि पहली महिला और पहली अफ्रीकी महानिदेशक कौन बनी है। ऑप्शन है यू मायुग है, दूसरा ऑप्शन है अमीना मोहम्मद, तीसरा ऑप्शन है गोजी ओकोंजो इवेला और चौथा ऑप्शन है कामेन ओकोंजा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, यानी कि गोजी ओकोंजा इवेला। देखिएगा ये है गोजी ओकोंजा इवेला, इन्होंने ही विश्व व्यापार संगठन की जो पहली महिला और पहली अफ्रीकी महानिदेशक बन गई हैं। इनके बारे में कुछ जानकारी आपको हम बताते हैं कि उनका जो कार्यकाल है 1 मार्च 2021 को शुरू होगा। वे एक विकास अर्थशास्त्री हैं और पूर्व में नाइजीरिया के वित्त मंत्री के रूप में कार्य किया। वे पूर्व महानिदेशक रॉबर्ट अजेवेदो के स्थान लेंगे, यानी कि जो पहले महानिदेशक थे वे थे रोबर्टो अजेवेदो, इनके ही स्थान पे अभी आए हैं जो कि ओकोंजा इवेला।
अगला क्वेश्चन है आज के Current Affairs का। उससे पहले कुछ जानकारी आपको हम बता दें कि अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम में आप लोग सर्च कीजिएगा quickiqstudy, वहाँ इसका पीडीएफ आपको आंसर के साथ मिलेगा। साथ ही आप फेसबुक पर से भी जुड़ सकते हैं, जहाँ आप अपना डाउट क्वेश्चन भी क्लियर कर सकते हैं। फेसबुक पर आप लोग सर्च कीजिएगा quickiqstudy, वहाँ भी एक ग्रुप बना दिया गया है जहाँ की बहुत सारे स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, तो आप भी वहाँ डाउट क्वेश्चन क्लियर कर सकते हैं। साथ ही आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा, जहाँ आपको जो एग्जाम से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन मिलती है हम सबसे पहले आपको वहीं प्रोवाइड करते हैं। तो वहाँ सर्च कीजिएगा quickiqstudy ऑफिशियल। और जो भी साथी अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो फेसबुक पर आप लोग सर्च कीजिएगा Rajnish Kumar Quick I Q, वहाँ इसको फॉलो कर लेना है, जहाँ की हम आपको और भी अच्छी अच्छी जानकारी बतलाते रहते हैं। अगर आप इसका लिंक पाना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ सबसे लास्ट में इसका लिंक मिल जाएगा, जिससे कि आपको जुड़ने में बहुत ज़्यादा आसानी हो सके। अगला क्वेश्चन है कि किस देश के कजाकिस्तान से अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन तक अपने कार्गो अंतरिक्ष यान प्रोग्रेस 77 को लॉन्च किया गया है? ऑप्शन है जापान है, रूस है, चीन है या फिर अमेरिका है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड होगा, यानी कि रूस। देखिएगा, रूस ने कजाकिस्तान से अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन तक अपने कार्गो अंतरिक्ष यान प्रोसेस 77 को लॉन्च किया गया। इसमें देखिए है कि जो प्रोग्रेस एम एस सिक्सटीन है, जो कि मालवाहक जहाज से प्रोग्रेस 77 भी कहा जाता है, रूस की अंतरिक्ष एजेंसी रोसकोसमोस द्वारा लॉन्च किया गया है। एक अधिनियोजित रूसी प्रोग्रेस 77 में लगभग 2460 किलोग्राम कार्गो और आपूर्ति होती है, जो कि स्टेशन पर, पर जो वर्तमान में अवार्ड चालक दल के लिए आपूर्ति करती है। साथ ही देखिए एक चीज़ और आपको हम बतला दें कि रूस की जो भी राजधानी है सो मॉस्को है और मुद्रा जो है रूसी रूबल है। रूस के भी वर्तमान में राष्ट्रपति हैं जो कि व्लादिमीर पुतिन है और प्रधानमंत्री है मिखाइल मिशुस्टिन। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पाँच रुपये में गरीबों को भोजन उपलब्ध कराने के लिए ये योजना माँ शुरू किया गया? ऑप्शन है उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, गुजरात या फिर पंजाब। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड होगा, यानी कि पश्चिम बंगाल। देखिएगा पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री जो ममता बनर्जी हैं, सो इन्होंने ही पाँच रुपये में गरीबों को भोजन उपलब्ध कराने के लिए एक माँ योजना शुरू किया गया है। इसमें देखिए है इस योजना के जो तहत है सो स्व सहायता समूह हर दिन दोपहर एक से तीन बजे के बीच में रसोई संचालित करेंगे और चावल, दाल, एक सब्जी और अंडा करी के पेश करेंगे। इस योजना के लिए राज्य सरकार प्रति प्लेट पंद्रह रुपये का सब्सिडी वहन करेगी। साथ ही एक चीज़ और देख लीजिएगा कि जो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री हैं सो ममता बनर्जी हैं और पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हैं जो कि जगदीप धनखड़ हैं। और जो वर्तमान में अभी लोकसभा के जो सीट हैं सो बयालीस है और राज्यसभा के सीट पश्चिम बंगाल में सोलह है, इसको ध्यान में रखना है।
अगला क्वेश्चन है कि 15 फरवरी 2021 को पीवी सावंत का निधन हो गया, वह निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित थे? ऑप्शन है अभिनय, न्यायतंत्र या फिर शास्त्रीय नृत्य या फिर पत्रा पत्रकारिता। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड होगा, यानी कि न्यायतंत्र। इसको ध्यान में रखिएगा, न्यायतंत्र से ये संबंधित थे, जो कि हाल ही में ही पीवी सावंत का निधन हो गया है। ये हैं पीवी सावंत और इन्होंने ही हाल ही में इनका निधन हुआ है, जो कि 15 फरवरी 2021 को हुआ है। और इनके बारे में एक चीज़ और हम आपको बता दें कि ये जो है 2017 के एल्गर परिषद के मुख्य आयोजकों में थे। न्यायमूर्ति सावंत ने 1973 में बॉम्बे हाई कोर्ट में वकालत शुरू की थी और उन्नीस सौ नवासी में सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त हुए थे। अगला क्वेश्चन है आज के Current Affairs का कि वाणिज्यिक जूट वितरण, जो जूट बीज वितरण योजना का शुरुआत किसने किया था? ऑप्शन है स्मृति ईरानी, अमित शाह, प्रकाश जावड़ेकर या फिर योगी आदित्यनाथ। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, यानी कि स्मृति ईरानी। देखिए ये है स्मृति ईरानी, इन्होंने ही वाणिज्यिक जूट बीज वितरण योजना का शुभारंभ किया है, शुरुआत किया है। ये जो है केंद्रीय कपड़ा मंत्री भी हैं और साथ ही इन्होंने जो ये योजना शुरू किया है सो 15 फरवरी 2021 को वाणिज्यिक जूट बीज जो वितरण योजना शुरू किया गया है। और जूट का एमएसपी वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए 4225 रुपये हैं, जबकि वर्ष 2014-15 में 2400 रुपये था। तो आज के Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। इसी तरह और भी आपको हर एक दिन Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इसी चैनल के द्वारा देखने को मिलेगा। तो जो भी नए साथी हैं, जो भी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और डेली मॉर्निंग में आप लोग Current Affairs के क्वेश्चन को प्रोवाइड करें। और साथ ही अगर कोई भी क्वेश्चन अगर, अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो जय हिंद साथियों, फिर हम मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।